सो गाइस अगर आपके भी play store में ये प्रॉब्लम आ रहा है, नो इंटरनेट कनेक्शन मैक्स और wifi और mobile data is turned on then try again, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हो आज मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे ही आप play store को ओपन करते होंगे तो ये ओपन नहीं हो रहा है, बार बार यही एरर आ जाता है। मैं कितने बार भी ट्राई अगेन पे क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हो। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सही करना है चलिए video में देख लेते हैं। अगर आपको video पसंद आती है तो लाइक करना और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ऐप को ओपन कर लेंगे। ये सेटिंग्स है, मैं इसको ओपन करता हूँ। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आप नीचे आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का, या फिर आप यहाँ पे ऊपर सर्च कर देना ऐप्स, तो डायरेक्टली आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो आप सेटिंग में ढूंढ लेना, आप यहाँ पे ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। इसके अंदर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके फ़ोन के सभी ऐप आ जाते हैं। इसमें ढूंढ लेना play store कहाँ है, या फिर आप यहाँ पे सर्च कर देना play store, तो आपको मिल जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ play store, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आ चुका है। आप गूगल play store पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऊपर ही आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा, स्टोरेज पे क्लिक करेंगे। नीचे आपको मिल जाएगा क्लियर डेटा का ऑप्शन या फिर क्लियर स्टोरेज लिखा होगा, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे आप ओके करेंगे। फिर यहाँ पे आप बैक आएंगे, उसके बाद में नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप चेक कर लेना कि मोबाइल डेटा या जो है टिक होना चाहिए, यानी डेटा ऑन होना चाहिए इसका। ठीक है, तो पहले से ही चालू होता है तो आप जस्ट चेक कर लेना, ओके करना। बस अब आपको यहाँ पे सिंपल बैक आना है। फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है गूगल प्ले सर्विस कहाँ है, तो इसमें ढूंढ लेना है गूगल प्ले सर्विस भी मिल जाएगा, या फिर आप यहाँ पे सर्च कर देना गूगल प्ले सर्विस, तो आपको मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करना। सेम उसी तरीके से इसका भी स्टोरेज पे क्लिक करना, इसका भी डेटा क्लियर करना है। यहाँ पे मैनेज स्पेस और यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा, ओके। बस आपको सिंपल बैक आना है यहाँ से, या फिर हो सकता है ऑटोमेटिक पेज यहाँ पे कट हो जाएगा। और इसी के साथ ही साथ आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे एरोप्लेन मोड को एक बार चालू करेंगे, फिर इसको बंद कर देंगे, इससे आपका नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा, आप देख सकते हो। और आपके फ़ोन में डेटा ऑन होना चाहिए। अब दोस्तों आप play store को ओपन करो, यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलिए मैं play store को ओपन कर लेता हूँ। तो फर्स्ट टाइम में थोड़ा टाइम ले लेगा, जस्ट मैं कैंसिल करके दोबारा ओपन करता हूँ। सो गाइस अभी आप देख सकते हो कि play store जो है वो ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों कोई भी एरर नहीं आया है, आप देख सकते हो, है ना। तो अभी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं play store का यूज़ कर पाऊँगा। ओके, तो इस तरीके से अगर आपके भी play store में वो प्रॉब्लम आ रहा है तो आसानी से आप इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हो। मैंने आपको बता दिया कैसे सही करना है। तो अगर आपको video पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए video को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।